दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके चैनल Usha Ki Kiran में। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं महिंद्रा की शानदार गाड़ी Treo Plus metal body के साथ में आने वाले इस ऑटो रिक्शा के साथ में आपको बेहतरीन फीचर्स, कंफर्ट सारी चीज़ें देखने के लिए मिलती हैं। तो हर चीज़ के बारे में हम डिटेल में इन्फॉर्मेशन आपको देंगे इस वीडियो में। दोस्तों जैसा कि आपको पता है पेट्रोल और डीजल की कीमतें जो हैं आए दिनों महंगी होती रहती हैं, जिसके माध्यम से होता क्या है दोस्तों कि जेब पे असर पड़ता है एक आम आदमी की पे। इनको चलाने का जो खर्चा है वो भी काफ़ी कम पड़ता है, क्योंकि दोस्तों घर के अंदर आप अपने थ्री व्हीलर को ईजिली चार्ज कर लेते हैं। और एक अच्छी बात दोस्तों कि जीरो मेंटेनेंस ये गाड़ियाँ होती हैं, क्योंकि यहाँ पर कोई इंजन वगैरह तो होता नहीं है, तो मेंटेनेंस के लिहाज से भी गाड़ियाँ काफ़ी सस्ती पड़ती हैं। तो आइए दोस्तों अब हम बात करते हैं गाड़ी के फ्रंट लुक की, क्योंकि दोस्तों जब गाड़ी रोड पर चलती है ना उसका रोड प्रेजेंस भी काफ़ी अच्छा होना चाहिए। तो यहाँ पर दोस्तों Mahindra Treo Plus के साथ में आपको रोड प्रेजेंस काफ़ी अच्छा मिलने वाला है। साथ ही ड्राइवर का कंफर्ट और सेफ्टी का भी पूरा ख्याल रखा है। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको काफ़ी बड़ी वाइड इसके अंदर जो है विंड स्क्रीन दी है, जिससे कि ड्राइवर का धूल मिट्टी और हवा से बचाव होता है। किसी भी तरह के मौसम में ड्राइवर इसको आसानी से चला पाते हैं। इसको क्लीन करने के लिए काफ़ी बड़ा एक वाइपर दिया है जो उसको इजीली क्लीन कर लेता है। यहाँ पर अगर आप सामने देखते हैं तो, तो काफ़ी खूबसूरत इसके अंदर जो है राउंड शेप के अंदर वाले हेडलाइट दिए हैं, जिनकी फोकस लेंथ नाइट के समय में काफ़ी अच्छी है। इसी के ऊपर आपको इसके अंदर टर्न इंडिकेटर दिए हैं। तो दोस्तों अगर हम देखें इसको सामने की साइड से तो रोड प्रेजेंस काफ़ी अच्छा दिखने वाला है। यहाँ पर आपको महिंद्रा का लोगो मिल जाता है, यहाँ पर आपका नंबर प्लेट लगेगा और ये जो आपको यहाँ पर फ्रंट में डिज़ाइन दिया है ये भी इसको जो है एक अच्छा खासा अपीयरेंस देने का काम करता है। दोस्तों यहाँ पर ये जो है सामने का हिस्सा पूरा मेटल बॉडी के साथ में है, जिससे कहीं ना कहीं ड्राइवर की और पैसेंजर की सारी सेफ्टी यहाँ पर बनी रहती है। तो Mahindra Treo Plus के अंदर आपके कंफर्ट, सेफ्टी हर चीज़ का यहाँ पर ख्याल रखा है। टायर से कीचड़ मिट्टी ना उछले तो उसके लिए सेफ्टी के लिए काफ़ी चौड़ा इसके अंदर मडगार्ड दिया है। टायर साइज़ की बात करें तो तीन पचहत्तर बारह का आपको यहाँ पर बड़ा टायर दिया है, जिससे कि एक अच्छा खासा ग्राउंड क्लियरेंस आपको मिलता है। अब दोस्तों बात करते हैं ड्राइवर की कंफर्ट की। तो सबसे पहले दोस्तों आप देख सकते हैं काफ़ी स्पेशियस जगह आपको केबिन के अंदर दिया है, काफ़ी अच्छी सीट है, काफ़ी अच्छा कुशन मटेरियल आपको यहाँ पर दिया है जो कि काफ़ी सॉफ्ट है। साथ ही ड्राइवर के पीछे दर्द ना हो पीठ में तो उसके लिए बैक सपोर्ट भी दिया है। मैं टेप लेकर के आया हूँ, इससे नाप करके हम आपको दिखाना चाहेंगे यहाँ पर। तो आप देखेंगे कि यहाँ पर आपको लगभग 15 इंच के आसपास का लेग एरिया देखने के लिए मिल रहा है, जिससे कि ड्राइवर इसको अनवरत रूप से कितना भी दूरी तक चलाएं उनको काफ़ी अच्छा खासा स्पेस मिलता है। इस साइड में आपको रेड कलर का ये जो बटन दिया है, इससे आप अपने फ्रंट, न्यूट्रल और रिवर्स को एंगेज कर पाएंगे। साथ ही आपको बूस्ट मोड के साथ में चलना है, कभी ज़्यादा पावर के साथ में चलना है तो आप बूस्ट मोड को एंगेज करके चला सकते हैं। इको मोड दिया है इसके अंदर। इस साइड में आपका हॉर्न का बटन, टर्न इंडिकेटर, लाइट का, अपर डिपर का यहाँ पर जो है ये बटन दिया है। सामान रखने के लिए स्पेस है। यहाँ पर 12 वोल्ट का आपको मोबाइल चार्जिंग का ऑप्शन भी दिया है, क्योंकि दोस्तों आमतौर पर आजकल जीपीएस वगैरह के साथ में हमारे थ्री व्हीलर्स चलाए जाते हैं तो वहाँ पर आप अपने फ़ोन को चार्ज कर सकते हैं। यहाँ पर आपको एक लॉकेबल ग्लव बॉक्स भी दिया है। काफ़ी खूबसूरत आपको इन्फॉर्मेशन डिस्प्ले दिया है जिसके अंदर आप डिजिटली तमाम सारी चीज़ें यहाँ पर देख सकते हैं, जैसे कि एसओसी यानी कि स्टेट ऑफ चार्ज, आपकी बैटरी कितना चार्ज है वो आपको यहाँ पर शो होगा। किलोमीटर पर आवर की क्या स्पीड पर आप चल रहे हैं, यहाँ पर आपके किलोमीटर हैं, यहाँ पर आप अपनी गाड़ी को और कितना रन कर सकते हैं। तो ये सारी की सारी चीज़ें आपको इसके खूबसूरत डिस्प्ले के ऊपर यहाँ पर शो होती रहती हैं। यहाँ पर दोस्तों आप हज़ार लाइट का स्विच ऑन कर सकते हैं जिससे कि चारों इंडिकेटर हमारे रन होते हैं। ये वाइपर का स्विच हो गया, यहाँ पर आपका पार्किंग जो लाइट है उसको ऑन ऑफ कर सकते हैं। और काफ़ी खुला खुला स्पेस जो है आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलता है। पीछे रोड पर निगाह रखने के लिए आपको काफ़ी सुंदर राउंड शेप के अंदर आने वाले ओ आर वी एम दिए हैं जिससे कि आप पीछे देख सकते हैं। केबिन लाइट दी है जो कि आपको नाइट के समय में आपकी केबिन को रोशन करने का काम करती है। तो ये देख सकते हैं दोस्तों आप इसका केबिन, जहां पर ड्राइवर आसानी से गाड़ी को बैठ के चला सकता है। यहाँ पर आपको ग्राफिक्स काफ़ी खूबसूरत दिए हैं जो कि गाड़ी को चलाते समय रोड प्रेजेंस आपको अच्छी देने का काम करेंगे। तो चारों ही तरफ आपको ग्राफिक्स देखने के लिए मिल जाने वाले हैं। पैसेंजर की सेफ्टी की सबसे पहली बात करें दोस्तों तो यहाँ पर आपको मिलता है इसके अंदर डोर को लॉक करने का प्रोविज़न, जिससे कि आप बाहर कभी निकल ना जाएँ, सामान आपका गिर ना जाए। उस साइड में आपका रॉन्ग साइड पड़ता है तो वो वाला डोर आपका ओपन होगा नहीं। यहाँ से आप इजीली अंदर जा करके और इस डोर को यहाँ पे लॉक कर सकते हैं। अंदर की हम बात करें दोस्तों तो सबसे पहले आप देखेंगे कि जिस तरह से आपको आगे की साइड में लेग स्पेस अच्छा खासा मिल रहा है, वैसा ही लेग स्पेस आपको यहाँ पर भी काफ़ी अच्छा खासा देखने के लिए मिल रहा है। तीन लोगों के बैठने की व्यवस्था आपको पीछे मिलती है और एक ड्राइवर यानी कि थ्री प्लस ड्राइवर, यहाँ पर ये सिटिंग एरिया मिलता है। अगर हम इसके यहाँ पर अगर इस स्पेस की बात करें तो आप देखेंगे कि यहाँ पर भी आपको लगभग 39 इंचेज के आसपास का एरिया जो है देखने के लिए मिल रहा है, जो कि बेस्ट इन क्लास है, जिससे कि हम यहाँ पर अपना सामान वगैरह भी रख सकते हैं। लेग रूम काफ़ी अच्छा है, हेडरूम वगैरह भी काफ़ी अच्छा आपको यहाँ पर दिया गया है। बात करें और सेफ्टी फीचर्स की तो यहाँ पर आपको असिस्ट ग्रिप दिए हैं, जिससे कि इनकेस कभी दचकी हो, ब्रेकर हो तो वहाँ पर हमारे पैसेंजर कंफर्टेबली और सेफ्टी के साथ साथ अपनी यात्रा को कंप्लीट कर पाते हैं। वही दोस्तों अगर हम पीछे की बात करें तो सबसे पहले आप देखेंगे आपको विंडो दिया है, जिससे कि आप रोड पर पीछे निगाह रख पाते हैं। विजिबिलिटी काफ़ी अच्छी रहेगी आपकी। यहाँ पर थ्री एम एम आपको यहाँ पर टेप दिया है जो कि सेफ्टी के लिए काफ़ी ज़रूरी चीज़ है। काफ़ी खूबसूरत आपको टेल लैंप्स दिए हैं, यहाँ पर महिंद्रा की ब्रांडिंग है और ये आपको पूरा का पूरा यहाँ पर मेटल का पार्ट जो है गाड़ी के अंदर देखने के लिए मिलता है। इसलिए दोस्तों इस गाड़ी को काफ़ी सेफेस्ट बनाया है महिंद्रा की तरफ से। पीछे की साइड में आपको ये मेटल का बम्पर भी दिया है। इन केस आपकी कोई टू व्हीलर वगैरह गाड़ी है पीछे की साइड से हिट करती है तो आपकी गाड़ी यहाँ पर डैमेज नहीं होती है। इलेक्ट्रिक की ब्रांडिंग आपको यहाँ पर मिलेगी। इस साइड में आपको मिलेगी मेटल का दम, देश के नंबर वन ई ऑटो रिक्शा के संग, जहाँ पर आपको अब टूलिंग्स और जैक वगैरह भी प्रोवाइड किए जाते हैं। क्योंकि दोस्तों इन केस कभी ज़रूरत पड़ती है आपको टायर वगैरह चेंज करने की तो वो आप जो है यहाँ पर इजीली चेंज कर पाते हैं। यहीं पीछे की साइड में आपका जो स्पेयर व्हील है उसको यहाँ पर सेफली माउंट किया गया है।
यहाँ पर आपको मिलती है 55 किलोमीटर की टॉप स्पीड, जिससे कि आप ज़्यादा से ज़्यादा इसके राउंड कर पाएंगे, आपकी कमाई ज़्यादा अच्छी खासी होगी।
और कमाई अच्छी होगी तो घर के अंदर खुशहाली आएगी, हम तरक्की करेंगे, हमारा देश तरक्की करेगा। तो दोस्तों देश की number one electric three wheeler manufacturing करने वाली कंपनी महिंद्रा के द्वारा जब 2018 में ट्रियो को पहली बार लॉन्च किया गया था, तब से लेकर के आज तक ट्रियो के तमाम सारे वेरिएंट्स हम रोड के ऊपर देख सकते हैं। लगभग पचास हज़ार से भी ज़्यादा यूनिट सेल हो चुकी हैं, जिन्होंने आज तक सत्रह हज़ार मीट्रिक टन से भी ज़्यादा सी ओ टू उत्सर्जन को भी कम करने में अपनी हेल्प की है। तो आज तक दोस्तों one point zero three billion kilometre से भी लंबा सफ़र तय किया जा चुका है ट्रियो फैमिली के तमाम सारे वाहनों के द्वारा। ट्रियो सिर्फ एक नाम नहीं है, T for technology, R for range, E यानी कि easy ride and comfort, O यानी ओपेको यानी कि सेविंग, ये सारी चीज़ें मिलती हैं आपको ट्रियो फैमिली के वाहनों के द्वारा। Treo Plus की अगर हम बैटरी पैक की बात करें तो यहाँ पर आपको दिया गया है 10.24 किलोवाट आवर का लिथियम आयन बैटरी पैक, जो कि गाड़ी को एक अच्छी खासी रेंज प्रदान करता है। मात्र चार घंटे बीस मिनट में आपका Treo Plus फुली चार्ज हो जाता है। सिंगल चार्ज के ऊपर आपको 150 किलोमीटर की रेंज मिलती है। सर्टिफाइड रेंज आपको दी गई है 167 किलोमीटर की। I P sixty seven rated आपको यहाँ पर मोटर दी गई है, जो कि 8 किलोवाट की पावर और 42 एन एम का टॉर्क गाड़ी को देने का काम करती है।
अब दोस्तों हम एक और फीचर्स की बात करते हैं जो कि सेफ्टी वाला फीचर है, जो कि आपको दिया गया है Treo Plus के अंदर, हिल होल्ड असिस्ट, जिसका फ़ायदा दोस्तों आपको जब होता है जब आप किसी चढ़ाव पे चढ़ रहे होते हैं और अचानक आपको रुकना होता है, तो आपको ऐसी सिचुएशन के अंदर गाड़ी जो है ना पीछे जाने की कुछ संभावना रहती है, तो कुछ सेकंड्स के लिए आपका ऑटो रिक्शा होल्ड हो जाता है। हिल होल्ड असिस्ट काफ़ी अच्छा फीचर है जो कि कारों में अक्सर देखने के लिए मिलता है, वो आपको दिया है महिंद्रा ने Treo Plus के अंदर। अब दोस्तों हम वारंटी की बात करते हैं तो Treo Plus के साथ में आपको मिलती है पाँच साल या एक लाख बीस हज़ार किलोमीटर की पूरी वारंटी, जिसके अंदर आप निश्चित होकर के इसको चलाते रहिएगा और बस कमाई करते रहिएगा, जिसके अंदर आपका बैटरी है, कंट्रोलर है, चार्जर है, ये सारी चीज़ें कवर हो जाती हैं। साथ ही दोस्तों हम बात करते हैं इसके एक और फीचर्स की। Treo Plus के साथ में आपको नेमो ऐप मिलता है। नेमो ऐप को आपको डाउनलोड करना है अपने फ़ोन के अंदर और वहाँ पर आप अपने ऑटो रिक्शा को पूरा ट्रेस कर सकते हैं, जिसके अंदर नेविगेशन है, जीपीएस है, आपकी बैटरी की लाइफ कैसी है, स्टेट ऑफ चार्ज कितना है, आने वाले रास्ते में आपके चार्जिंग स्टेशन कहाँ पर आने वाले हैं। साथ ही आप अपने सर्विस अलार्म है, सर्विस अलर्ट है, उन सभी को नेमो ऐप के माध्यम से देख सकते हैं। बस आपको सिंपली फ़ोन के अंदर इंस्टॉल करना है नेमो ऐप और सारी की सारी चीज़ें आप अपने फ़ोन की स्क्रीन पर पता कर सकते हैं। अगर आप इसको सीएनजी ऑटो रिक्शा से कंपेयर करें या अदर फ्यूल्स के साथ में कंपेयर करें दोस्तों, तो आप Mahindra Treo Plus के साथ साथ 1.2 यानी कि एक लाख बीस हज़ार रुपये के आसपास की पर ईयर की सेविंग कर पाते हैं। पाँच साल में आप लगभग छः लाख रुपए की सेविंग कर सकेंगे दोस्तों, अगर आपने इसको चलाया तो। क्योंकि दोस्तों ये जो इलेक्ट्रिसिटी है इसके दाम इतने फ्लक्चुएट होते भी नहीं हैं, क्योंकि अदर फ्यूल है, डीजल, पेट्रोल, सीएनजी, इन सभी के जो दाम है ना वो काफ़ी फ्लक्चुएट होते रहते हैं। तो इस लिहाज से चलाने में भी काफ़ी ईजी है, काफ़ी लो कॉस्ट ऑनरशिप मिलती है आपको यहाँ पर, क्योंकि चलाने का खर्चा काफ़ी कम होता है। तो मैं उम्मीद करता हूँ दोस्तों इस वीडियो में हमने आपको पूरी जानकारी दे दी है महिंद्रा Electric Treo Plus के बारे में। दोस्तों काफ़ी मजबूत और सेफेस्ट ई रिक्शा है जो कि महिंद्रा की तरफ से लॉन्च किया गया है और महिंद्रा जैसा कि पब्लिक का भरोसा है, इस ऑटो रिक्शा के आप मालिक बन सकते हैं मात्र तीन लाख अट्ठावन हज़ार रुपये के एक्स शोरूम कीमतों के अंदर। दोस्तों इस गाड़ी के बारे में विशेष जानकारी लेने के लिए आप निकटतम महिंद्रा की डीलरशिप पर भी संपर्क कर सकते हैं। ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है, ये ऑटो रिक्शा आपको अच्छा लगा है, तो इस जानकारी को आप शेयर करें अपने मित्रों में, ताकि उन लोगों तक भी ये जानकारी ईजिली पहुंच पाए। मिलते हैं फिर किसी ऐसे ही वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।